हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल मेक वॉरियर में। पिछले लेक्चर में मैंने आपको इम्पैक्ट load का कुछ एग्जाम्पल एंड फैटिग load के बारे में बताया था। ओके, तो load का classification with respect to time complete हो चुका है। आज हम लोग load का classification with respect to direction of load देखेंगे। ठीक है, load के डायरेक्शन के आधार पे उसे कैसे क्लासिफाई किया गया है ये आज हम लोग इस लेक्चर में देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए सेशन को स्टार्ट किया जाए। यदि आप लोग न्यू हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। load का क्लासिफिकेशन हम लोग अब देखेंगे with respect to direction of load. Okay, देखिए अब तो डायरेक्शन के अकॉर्डिंग load को दो भाग में बांटा गया है। सबसे फर्स्ट है आपका normal load, normal load and second है आपका shearload. फिर normalload को भी दो भाग में बांटा गया है, एक है आपका axialload और दूसरा है eccentric axialload. ओके, फिर shearload को भी दो भाग में बांटा गया है। सबसे फर्स्ट है आपका ट्रांसवर्स shearload और इसे आप सिंपली टी एस एल भी बोल सकते हैं। ओके, एंड सेकेंड है आपका eccentric transverse shear load, that means eccentric T S L. Okay, तो ये क्लासिफिकेशन हो गया। अब यहां पर देखिए normalload में जो मैंने आपको दिखाया है axial load and eccentric axial load, ये हो सकता है कि टेंसाइल भी हो या कंप्रेसिव नेचर का हो। ठीक है, तो हो सकता है कि दिस मे बी टेंसाइल और कंप्रेसिव।
तो ये क्लासिफिकेशन है with respect to direction of load, ठीक है। अब यहां पर देखिए, थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूं, फिर हम लोग एक एक करके पूरा अच्छे से देखेंगे फिगर में। देखिए normalload क्या होता है, तो नाम से ही लग रहा है नॉर्मल, मतलब ये किसी चीज पे नॉर्मल होगा। तो किस पे नॉर्मल होगा जी? तो जो प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है उस पे ये load नॉर्मल होगा। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका बॉडी है, मेंबर है, तो यहां पर देखिए infinite plane of cross section होगा, ये क्रॉस सेक्शन हो गया। तो आप इसको कट करते रहिए तो आपको infinite number of cross section मिलेगा। So this is the plane of cross section. अब इसी क्रॉस सेक्शन पे यदि कोई load एक्ट कर रहा हो तो वो load क्या होगा जी, इस क्रॉस सेक्शन पे नॉर्मल होगा, तो उसे हम लोग normalload कहेंगे। दैट मीन्स normalload का डेफिनेशन आप क्या बोलेंगे, acting perpendicular to the plane of cross section. Okay, अब देखिए shearload. shearload क्या होता है, तो शियर का पहले मतलब समझिए। शियर का मतलब होता है काटना, दो भाग में बांट देना, ठीक है। जैसे ये आपका मेंबर है और यदि कोई load इस तरह एक्ट कर रहा हो तो ये load इस मेंबर को क्या करना चाहेगा, काटना चाहेगा, दो भाग में बांटना चाहेगा, तो इस load को हम लोग shearload कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप कोई भी चीज कट करते हैं घर में ही, आप मान लीजिए कोई लकड़ी के टुकड़े को आप काटते हैं, ठीक है, तो आप load किस तरह अप्लाई करते हैं, इस तरह अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि आप उसको शियर करना चाह रहे हैं, काटना चाह रहे हैं। तो देखिए ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है और आप load अप्लाई इस, इस तरह कर रहे हैं, तो ये load क्या होगा, इस क्रॉस सेक्शन के पैरेलल होगा, यानी shearload क्रॉस सेक्शन के पैरेलल काम करता है। ओके, तो मैं यहां पे डेफिनेशन लिख दे रहा हूं, फिर हम लोग अच्छे से देखेंगे। अभी बस आप डेफिनेशन देख लीजिए, acting parallel to the plane of cross section, cross section. Okay, चलिए अब इसके आगे हम लोग देखते हैं axialload किसे कहेंगे, eccentric axialload किसे कहेंगे, ये हम लोग अब यहां पर देखेंगे, तो प्लीज आप लोग ध्यान देंगे।
तो सबसे पहले मैं आपको axialload का डेफिनेशन बता दे रहा हूं, पहले सभी के बारे में आप देख लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग फिगर में देखेंगे। axialload, अब देखिए axialload क्या होता है। तो ये तो आप जान चुके हैं कि ये normalload है, normalload का क्लासिफिकेशन है ये। तो नाम से भी लग रहा है axialload, मतलब ऐसा load जो एक्सिस से पास करे। कौन सा एक्सिस? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास करेगा। ऐसा normalload जो कि लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास करे उसे हम axialload कहेंगे। ये normalload है, क्रॉस सेक्शन पे नॉर्मल तो होगा ही, परपेंडिकुलर तो होगा ही, साथ ही साथ ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास करेगा। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, along the longitudinal axis of the member. Okay, तो ये हो गया आपका axialload. अब यहीं पे eccentric axialload देख लीजिए, eccentric axialload देखिए ये भी normalload का ही क्लासिफिकेशन है, that means ये भी क्रॉस सेक्शन पर नॉर्मल होगा, लेकिन ये क्या है, eccentric axialload है। eccentric का मतलब क्या होता है, जो कि एक्सिस से थोड़ा हट के एक्ट हो, एक्सिस के अलोंग एक्ट नहीं करेगा, उसमें थोड़ा इसेंट्रिसिटी आ जाएगा। ओके, that means वो एक्सिस से थोड़ा हट के एक्ट करेगा, मतलब आप कह सकते हैं कि ये parallel to the longitudinal axis होगा, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल काम करेगा, that means थोड़ा दूर हट के इसेंट्रिसिटी पर काम करेगा। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, parallel, parallel to the longitudinal axis of the member. Okay, अब एक रफ फिगर में देख लीजिए आप तो क्लियर हो जाएगा। एक रफ फिगर देख लीजिए, मान लीजिए कि ये मेंबर है, ओके, और इसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ये हो गया, this is the longitudinal axis. मैं आपको अभी बताऊंगा कि लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस क्या होता है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। यहां पर देखिए एक load एक्ट कर रहा है P और एक load मैं यहां पे एक्ट करवा दे रहा हूं Q।
दोनों को देखिए आप, यहाँ पे ये दोनों load, ये सभी क्या है, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है। ये सभी क्या है जी, plane of cross section, plane of cross section. तो आप P और Q को देखिए, P और Q क्या कर रहा है, ये क्रॉस सेक्शन पर नॉर्मल है, तो आप बोल देंगे कि सर ये दोनों normalload है। ओके, अब normalload में हमें इसको क्लासिफाई करना है कि कौन सा axialload है और कौन सा eccentric axialload है। तो आप क्या देख रहे हैं, जो load P एक्ट कर रहा है ये P लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है, तो इस P को हम लोग क्या कह देंगे जी, axialload कह देंगे, axialload. ओके, उसी तरह आप load Q को देखिए, बट Q क्या है देखिए, ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से कुछ डिस्टेंस पर काम कर रहा है। आप देख पा रहे हैं कि ये इसेंट्रिसिटी है, कुछ डिस्टेंस पर काम कर रहा है और ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल एक्ट कर रहा है। पैरेलल है कि नहीं, पैरेलल है, या आप बोल सकते हैं कि इसेंट्रिसिटी वहां पर दिया हुआ है, दैट मीन्स eccentric है ये load. ठीक है, तो इस load को आप क्या कहेंगे, eccentric axialload. ये axialload eccentric हो चुका है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से थोड़ा हट के एक्ट कर रहा है, तो this is eccentric axial load. Okay, चलिए अब हम लोग बात करते हैं TSL, TSL transverse shearload। आप इसे सिंपली shearload भी बोल सकते हैं, आप सिंपली shearload भी बोल सकते हैं। ओके, चलिए, तो ये एक ऐसा load है, पहले मैं इसका डेफिनेशन लिख दे रहा हूं, फिर फिगर में देखेंगे हम लोग। Acting perpendicular to the longitudinal axis and passing through the passing through the centroid of the cross section. Okay, तो ये हो गया आपका TSL, ऐसा load जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर एक्ट कर रहा हो। तो ये तो आप समझ गए होंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि shearload क्या होगा, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल होगा। तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस तो ये लाइन है, बीच में होगा, और ये load इस तरह एक्ट कर रहा है, दैट मींस shearload क्या होगा, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर होगा। ये लाइन तो आपको समझ में आ गया होगा। फिर सेकंड देखिए, passing through the centroid of the cross section. तो क्रॉस सेक्शन पर जो एक्ट हो रहा है उसके सेंट्रोइड से पास करना चाहिए, उसे हम टीएसएल कहेंगे। थोड़ा फिगर में देख लेते हैं, ठीक है, मैं एक छोटा सा फिगर यहां पे बना दे रहा हूं।
ओके, ये देखिए हमारा मेंबर है, इसमें प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन आपका ये है जी, this is plane of cross section, ठीक है। अब इस क्रॉस सेक्शन पर देखिए, ये आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्स एक्स, फिर यहां पे देखिए वर्टिकल एक्सिस वाई वाई, ठीक है। तो इसका सेंट्रोइड क्या हो गया जी, ये वाला सेंट्रोइड हुआ C point. Plane of cross section का सेंट्रोइड क्या है, सी पॉइंट। अब कोई shearload यहां पर एक्ट कर रहा है, मान लीजिए कि ये shearload एक्ट कर रहा है, ये load पी है। अब देखिए तो क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, ठीक है, क्रॉस सेक्शन के पैरेलल एक्ट कर रहा है, तो आप बोल देंगे कि सर ये shearload है। <coughs> सॉरी सॉरी सॉरी। अब इस load को थोड़ा अच्छे से देखते हैं। ये load क्या है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर भी होगा। इसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस देखिए ये लाइन होगा, this is the longitudinal axis, ठीक है। तो इसके परपेंडिकुलर एक्ट कर रहा है एंड सेंट्रोइड से पास कर रहा है। देखिए सेंट्रोइड से पास कर रहा है, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के सेंट्रोइड से पास जब करेगा तब इस load को हम लोग shearload कह देंगे, ट्रांसवर्स shearload कह देंगे। ओके, चलिए अब यहीं पे eccentric टीएसएल है, eccentric टीएसएल। अब फिर यहां पर देखिए eccentric वर्ड का यूज हो रहा है। eccentric वर्ड का मतलब क्या है कि ये कुछ हट के पास करेगा, इसेंट्रिसिटी पर पास करेगा। चलिए तो यहां से देखिए, मान लीजिए, मान लीजिए कि एक load यहां पर एक्ट कर रहा है, यहां पर एक load यहां पर एक्ट कर रहा है, ठीक है। I hope कि आपको दिख रहा होगा ये वाला, इसे आप क्यू मान लीजिए, ये load एक्ट कर रहा है क्यू। तो आप यहां पर क्या देख रहे हैं कि ये load क्यू जो है प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, that means इसे shearload कहेंगे। लेकिन shearload में भी दो क्लासिफिकेशन है, ट्रांसवर्स shearload कहेंगे या eccentric कहेंगे। तो वो चीज देखिए, तो ये सेंट्रोइड से पास नहीं कर रहा है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर है, सब कुछ है, बट सेंट्रोइड से पास नहीं करेगा, ठीक है। यदि सेंट्रोइड से पास नहीं करेगा तो उसे eccentric टीएसएल और सेंट्रोइड से पास करेगा तो उसे टीएसएल कह देंगे। बाकी सब कुछ सेम रहेगा, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल भी होगा दोनों टीएसएल और eccentric टीएसएल लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर भी होगा दोनों, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? टीएसएल सेंट्रॉइड से पास करेगा एंड eccentric टीएसएल सेंट्रॉइड से पास नहीं करेगा। ओके, तो चलिए मैं लिख, यहाँ पे लिख दे रहा हूं, acting perpendicular to the longitudinal axis but not passing through the centroid of the cross section. Okay, तो इसे आप ध्यान में रखेंगे। अब चलिए अब इसके आगे देखा जाए। अब यहाँ पे मैं आपको एक बड़ा सा फिगर बना के दिखाता हूँ, ठीक है, और एक ही फिगर में मैं आपको सभी load को दिखा दूंगा, ठीक है, फिर आपका पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा फिगर होगा माय डियर। ये देखिए आपका मेंबर है, ओके, चलिए ये देखिए, ओके, ये आपका मेंबर है, ठीक है, ये आपका एक बॉडी है। इसका क्रॉस सेक्शन आप देख पा रहे हैं, इसका क्रॉस सेक्शन क्या है जी, रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है। ओके, अब एक एक करके हम लोग यहाँ पे धीरे धीरे चीज को समझते जाएंगे। देखिए, तो ये तो आप श्योर हो गए हैं कि सर ये जो है ये है plane of cross section, this is the plane of cross section. बस आप ध्यान दीजिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इस ये डायमेंशन एल है, ये डायमेंशन आपका दिस इज बी, और ये डेप्थ डी है।
ओके, तो प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन तो आप देख लिए। इसी तरह का plane of cross section infinite होगा यहां पर, यहां भी आप दिखा सकते हैं। ये भी एक प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है, आप दिखा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह बहुत सा प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा, infinite plane of cross section होगा। ठीक है, अब यहां पे थोड़ा सा एक्सिस देख लीजिए। प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर ये हो गया हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्स एक्स, ये हो गया इसका वर्टिकल एक्सिस वाई वाई। ठीक है, और यहां पर जेड एक्सिस जो होगा वो क्या होगा जी, तो जेड एक्सिस यहां पे नॉर्मल हो जाएगा, दिस इज जेड एक्सिस। ठीक है, चलिए, तो इसको हम क्या कह देंगे, सेंट्रोइड। ये सेंट्रोइड हो गया। सेम इसी तरह यहां भी सेंट्रोइड होगा जी, होगा कि नहीं, यहां भी सेंट्रोइड होगा, इस प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर भी सेंट्रोइड होगा, होगा ना। सेम उसी तरीके से यहां भी इस प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर भी सेंट्रोइड होगा। तो जितना भी प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा सभी का अपना सेंट्रोइड होगा। तो सबका नेमिंग कर दीजिए। ये मान लीजिए सी वन है, ये फॉर एग्जांपल मान लेते हैं सी टेन मान लीजिए ना, और ये हो गया मान लीजिए सी एन। ठीक है, N number of plane of cross section है, तो सी वन से लेके सी एन तक ये सभी क्रॉस सेक्शन क्या होगा जी, सॉरी ये सभी सेंट्रोइड किसका है, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन का है। तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस क्या होता है इसको समझिए। किसी भी मेंबर में जितना भी प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है उसके सेंट्रोइड को आप एक इमेजिनरी लाइन से मिला दीजिए, वही इमेजिनरी लाइन लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस कहलाएगा। फिर ध्यान से सुनिए, किसी भी मेंबर में जितना भी प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है इन्फिनाइट होता है, तो उस सभी प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के सेंट्रोइड को आप एक इमेजिनरी लाइन से मिला दीजिए, वही लाइन आपका क्या होगा, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, मिलाइए, सेंट्रोइड को मिला दीजिए, तो यही क्या हो गया जी, this is called longitudinal axis.
यही है आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस। और ये होता क्या है, इमेजिनरी लाइन, ये एक इमेजिनरी लाइन है joining all the centroids of the plane of cross section. Okay, तो ये हो गया आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस का डेफिनेशन कि लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस किसे कहते हैं। तो ये एक इमेजिनरी लाइन है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, सभी plane of plane of cross section के सेंट्रॉइड को मिला देते हैं, वही लाइन आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस कहलाएगा। ओके, यहां तक सब कुछ क्लियर है। अब देखिए, अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। अब हम लोग थोड़ा फेस के बारे में पढ़ेंगे। फेस, फेस क्या होता है ये देखिए, फेस के बारे में थोड़ा समझिए। जैसे आप वहां पर देख रहे हैं प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि ये आपका प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है जो आप वहां पर देख पा रहे हैं, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो जिस प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पे या जिस सरफेस पर, जिस सरफेस पर जो एक्सिस परपेंडिकुलर होगा, जो एक्सिस परपेंडिकुलर होगा उस फेस को, ठीक है, या उस सरफेस को हम लोग उसी एक्सिस के नाम पर उसका फेस रख देंगे। फॉर एग्जाम्पल इस सरफेस पर, इस फेस पर जेड एक्सिस परपेंडिकुलर है तो इसका नाम हो जाएगा जेड फेस। या मान लीजिए ये फेस है, इस पर वाई एक्सिस परपेंडिकुलर है तो इसका नाम हो जाएगा वाई फेस। ओके, तो यहां पर देखिए, यहां पर आप क्या देख रहे हैं, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर जेड एक्सिस परपेंडिकुलर है, जेड एक्सिस परपेंडिकुलर है। तो इस प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन को आप क्या बोल सकते हैं, और जेड फेस बोलेंगे हम लोग। इस प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन को हम लोग जेड फेस भी बोल सकते हैं। ओके, चलिए जेड फेस हो गया, लेकिन उस प्लेन में, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन में कौन कौन सा सेंट्रॉइडल एक्सिस है, तो आप देख पा रहे हैं X X and Y Y, ये दोनों सेंट्रॉइडल एक्सिस प्लेन में है, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन में है। तो आप इसे एक्स वाई प्लेन भी कह सकते हैं, एक्स वाई प्लेन। ओके, कहने का मतलब यदि आपको फेस मालूम चल गया है, जैसे जेड फेस, तो कौन सा बच गया, एक्स और वाई बच गया है, यानी उस प्लेन को आप एक्स वाई प्लेन भी बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए ओके। और इस प्लेन का या इस फेस का एरिया क्या होगा, ए जेड, यानी एरिया ऑफ जेड फेस। तो आप देख पा रहे हैं बी इंटू डी।
B into D. देखिए ना, इसका विड्थ बी है एंड डेप्थ डी है, तो एरिया हो जाएगा बी इंटू डी। ओके, अब आइए इस पर, ये वाला जो फेस आप देख रहे हैं वो कौन सा फेस है? तो मैंने आपको क्या बताया, बस आपको ये देखना है कि जिस सरफेस का नामकरण करना है कि ये कौन सा फेस है, आप देखिए कि उस पर कौन सा एक्सिस परपेंडिकुलर है। तो इस फेस पर देखिए ये वाई एक्सिस परपेंडिकुलर आपको दिख रहा है, यानी इस फेस को हम लोग क्या कह देंगे जी, आप कहेंगे सर इसे आप वाई फेस बोल दीजिए। ओके, अब जब ये वाई फेस हो गया है तो आप इसे एक और नाम से बुला सकते हैं, वाई फेस हो चुका है तो प्लेन में कौन सा होगा, तो वाई को छोड़ के जो बच गया यानी एक्स जेड प्लेन, तो आप इसे एक्स जेड प्लेन भी कह सकते हैं। और इस वाई फेस का एरिया क्या हो जाएगा जी, वाई फेस का एरिया देखिए लेंथ इसका एल है और इसका विड्थ बी है, यानी एल इंटू बी हो जाएगा, एल इंटू, ओके, ये भी क्लियर हो गया आपका। चलिए अब यहां पर देखते हैं, ये वाला जो सामने वाला जो आपको दिख रहा है फेस, इस फेस का नाम क्या होगा? तो आप यहां पर देख पा रहे हैं इस फेस के लिए X axis, X axis perpendicular है, तो इस फेस का नाम क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे सर एक्स फेस। और जब ये एक्स फेस है तो वाई जेड प्लेन होगा, वाई जेड प्लेन, और इसका एरिया क्या हो जाएगा, A X is equal to L into D, A X is equal to L into D हो गया। ओके, तो हम लोगों ने यहां पर तीनों फेस देख लिया, एक्स फेस, वाई फेस और जेड फेस। तो फेस कैसे डिसाइड करते हैं ये मैंने आपको बता दिया, इसको आप ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए अब यहां पर देखिए, अब एक एक करके मैं यहां पर आपको load दिखाऊंगा, फिर देखेंगे कि ये उस load का नाम क्या होगा। चलिए देखते हैं। एक load मैं यहां पर लगा दे रहा हूं, एक load यहां पर P, this is P। एक load यहां पर लगा दे रहा हूं, देखिए इसे मान लीजिए आप Q, और एक load यहां पर लगा दे रहा हूं मैं इस पॉइंट पर, this load is R। ध्यान से देखिए मैंने आपको क्या किया, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर तीन load लगा दिया मैंने, P Q R। बस आपको बताना है कि P कौन सा load होगा, Q कौन सा load होगा, R कौन सा load होगा। ओके, चलिए अब इसके आगे थोड़ा सा पहले देखते हैं।
ध्यान दीजिएगा, एक्स एक्स वाई वाई ये दोनों एक्सिस क्या है जी? तो आप बोलेंगे कि सर ये सेंट्रॉइडल एक्सिस है, centroidal axis at the plane of cross section, at the plane, uh, sorry, at the plane of cross section. Z Z क्या है जी? ये भी सेंट्रॉइडल एक्सिस है, centroidal axis which is perpendicular to the plane of cross section, ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर है। जो centroidal axis plane of cross section के परपेंडिकुलर हो उस सेंट्रॉइडल एक्सिस को हम लोग पोलर एक्सिस कहते हैं, पोलर एक्सिस, या इसे हम लोग सिंपली पोलर एक्सिस कहेंगे। इसे आप याद कर लीजिए, ध्यान में रखिएगा, आगे आप पढ़ेंगे पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ध्यान से सुनिए मेरी बात को, आगे आप पढ़ेंगे पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, जिसे आप जे से डिनोट करेंगे, polar moment of inertia. Z को क्या बोला जाता है? जेड एक्सिस को पोलर एक्सिस। यानी ये पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलने का क्या मतलब है पता है आपको? इसका कहने का मतलब है कि moment of inertia, moment of inertia with respect to Z Z axis आपको फाइंड करना है। यही है polar moment of inertia. Polar axis के रिस्पेक्ट में देखिए, पोलर एक्सिस के अलोंग देखिए, ठीक है, उसे ही हम लोग कहेंगे polar moment of inertia. Okay, तो आपको ध्यान में रखना है कि जेड क्या है, पोलर एक्सिस, क्योंकि ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर है। ओके, चलिए अब यहां पर एक एक करके हम लोग load डिसाइड करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, पी, पी दिखाया मैंने वहां पे, फिर मैंने आपको क्यू दिखाया, फिर आर दिखाया। अब इस तीनों load को देखिए और देख के बताइए कि कौन सा load है। चलिए वापस चलते हैं। देखिए पी, पी load को थोड़ा देखिए अच्छे से। पी क्या है, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के नॉर्मल है, इसका मतलब कि ये normalload हुआ। ओके, अब normalload का भी दो क्लासिफिकेशन है, एक्सियल या eccentric.
तो आप देख पा रहे हैं कि ये एक्सिस के अलोंग पास कर रहा है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग पास कर रहा है। तो इस पी load को हम लोग क्या कहेंगे? axialload, axialload कहेंगे। फिर ये देखिए टेंसाइल नेचर का है या कंप्रेसिव नेचर का है, तो आप बोलेंगे सर ये टेंसाइल नेचर का है क्योंकि ये पुल कर रहा है, तो जो पुलिंग फोर्स होगा उसे हम क्या कहेंगे? टेंसाइल, ठीक है। और जो पुशिंग फोर्स होगा, जो पुश कर रहा होगा, उसे हम कंप्रेसिव बोलते हैं। तो इस पी को क्या बोल दीजिएगा आप? एक्सियल टेंसाइल load. ओके, चलिए अब देखिए load क्यू को, क्यू और आर दोनों को एक ही साथ देख लीजिए। क्यू क्या है? क्यू भी आपका प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के नॉर्मल है, आर भी नॉर्मल है, दोनों normalload है। क्यू आप देखिए लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल एक्ट कर रहा है, कुछ इसेंट्रिसिटी पे काम कर रहा है, तो इस क्यू load को हम क्या कह देंगे? Eccentric axial load. और इसका नेचर कैसा है? कंप्रेसिव नेचर, तो क्या नाम होगा इसका? Eccentric axial compressive load. फिर आर पर देखिए, आर भी क्या है? eccentric load, क्योंकि ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल काम कर रहा है, बट ये टेंसाइल नेचर का है। तो चलिए लिख देते हैं वहां पर पी क्या है जी, तो पी के बारे में मैंने आपको बताया, this is axial tensile load. Q क्या था जी, तो क्यू है आपका eccentric axial compressive load, compressive था ना जी, कंप्रेसिव load. फिर आर के बारे में क्या बताया मैंने आपको, आर क्या है जी, eccentric एक्सियल तो है ही, eccentric एक्सियल तो है ही, बट उसका नेचर कैसा है, टेंसाइल नेचर का है, तो eccentric एक्सियल टेंसाइल load. तो ये तीनों load आपने देख लिया, ठीक है। normalload का हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग shearload के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं फिगर में। देखिए यहां पर मान लीजिए, अब यहां पे मैं आपको ये मान लीजिए पी क्यू आर हो चुका है ना, ओके। इसे मान लीजिए एस, ओके। एक load यहां पे मैं आपको दिखा दे रहा हूं, ये मान लीजिए टी, ओके, एस और टी मैंने आपको दिखा दिया, ओके। फिर यहां पर देखिए, यहां पर एक्स के अलोंग।
एक्स के अलोंग मान लीजिए यहाँ पे काम कर रहा है, एस टी हो गया ना, ये मान लीजिए यू, और फिर यहाँ पर एक्ट कर रहा है, ये मान लीजिए भी। अब ये चार load के बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके पहले एक चीज देखिए, एक्स एक्स एक्सिस क्या है? हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल सेंट्रॉइडल एक्सिस कहते हैं। वाई एक्सिस क्या है जी? वाई है vertical, vertical centroidal axis. Okay, अब इस एस पर ध्यान दीजिए, एस क्या है? एस देखिए प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, मतलब शियर होगा। अब शियर में भी दो टाइप है, ट्रांसवर्स और eccentric. तो ये एस को देखिए अच्छे से, एस क्या है? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के परपेंडिकुलर तो है ही, साथ ही साथ ये सेंट्रोइड से पास कर रहा है जी। तो इस एस को हम लोग क्या कहेंगे? ट्रांसवर्स shearload कह देंगे। ओके, और ये कैसा है? वर्टिकल है, वर्टिकल है ना, वर्टिकल ट्रांसवर्स shearload कहेंगे इसे। अब इसी टाइम आप देख लीजिए थोड़ा सा यू के बारे में। यू, यू क्या है? यू भी आपका shearload है, और यू load भी देखिए सेंट्रोइड से होके पास कर रहा है, और ट-, और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे परपेंडिकुलर भी है, सेंट्रोइड से भी पास कर रहा है। तो इस यू को भी हम लोग ट्रांसवर्स shearload कहेंगे, लेकिन ये हॉरिजॉन्टल कहलाएगा, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स shearload. कोई दिक्कत? चलिए, तो सबसे पहले हम एस और यू के बारे में यहाँ पे लिख, लिख लेते हैं। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं अब, ठीक है। एस क्या है जी? एस है आपका ट्रांसवर्स shearload, आप इसे सिंपली shearload भी बोल सकते हैं, ठीक है, ट्रांसवर्स shearload. और ये कौन सा है? वर्टिकल है। ओके, फिर यू, यू क्या है? ये भी ट्रांसवर्स shearload है, ट्रांसवर्स shearload, बट ये क्या है जी? ये आपका हॉरिजॉन्टल है, this is the horizontal TSL. Okay, चलिए अब वापस चलते हैं वहां पे, क्योंकि दो load और बचा हुआ है। एक load आपका देखिए टी है और एक load आपका भी बचा हुआ है। तो सबसे पहले थोड़ा टी के बारे में देखते हैं। टी क्या है? टी के बारे में देखिए, ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे परपेंडिकुलर है, इसका मतलब कि ये shearload होगा। अब शियर का भी दो क्लासिफिकेशन, ट्रांसवर्स है या eccentric है, ये हम लोग चेक करेंगे।
लेकिन यहां पर क्या देख रहे हैं कि ये load जो है सेंट्रोइड से थोड़ा हट के पास कर रहा है। देखिए ना, सेंट्रोइड से थोड़ा हट के पास कर रहा है। ये सेंट्रोइड कहीं पर है और ये एक्ट कहीं पर कर रहा है, यहां पर एक्ट कर रहा है, सेंट्रोइड से थोड़ा हट के एक्ट कर रहा है। तो इसे क्या कह देंगे, इसे हम कह देंगे eccentric transverse shear load. Okay, same इसी तरीके से देखिए आपका भी है, ये भी क्या है, भी भी आपका shearload है, बट ये सेंट्रोइड से पास नहीं कर रहा है, तो हम लोग भी को भी क्या कह देंगे, eccentric टीएसएल। बस यही आपको चेक करना है और उसके बाद आप आसानी से लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो क्या था, टी एंड भी। देखिए टी क्या है आपका, T is the, T is the eccentric, eccentric TSL, ठीक है। और ये वर्टिकल नेचर का होगा, वर्टिकल है ये। और उसके बाद देखिए भी, भी क्या है, भी भी आपका eccentric, eccentric टीएसएल है, सॉरी eccentric टीएसएल है, और ये हॉरिजॉन्टल होगा, हॉरिजॉन्टल। ओके, आई होप कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यही था माय डियर load का classification with respect to the direction of load. Load के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग आप कैसे क्लासिफाई करेंगे ये आपने देख लिया, और आई होप कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब यहां पर हम लोग थोड़ा देखते हैं कि जब इसका फ्रंट व्यू लेंगे, हम सामने से जब इसको देखेंगे तो सोचिए क्या देखने को मिलेगा आपको। जब आप इसको सामने से देखिएगा तो आपको वहां पर normalload देखने को मिलेगा, normalload देखने को मिलेगा। फिर यदि आप साइड से देखते हैं, साइड से देखेंगे तो आपको वहां पर shearload दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं। यदि फ्रंट व्यू मैं आपको बना के दिखाऊं, फ्रंट व्यू तो कैसा बनेगा वो देखिए, थोड़ा सा ध्यान देना है। ये इसका फ्रंट व्यू दिखाई पड़ेगा आपको जी। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस देखिए ये वाला है, this is the longitudinal axis. और इसका क्रॉस सेक्शन कैसा था तो आप जानते हैं रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है, तो हम लोग क्रॉस सेक्शन थोड़ा आगे दिखाएंगे, यहीं पर दिखा देंगे आगे क्रॉस सेक्शन।
This is the cross section, मतलब ये आपका जो मेंबर है ये किस तरह का, इसका क्रॉस सेक्शन किस शेप का है, ठीक है। ये आपका एक्सिस है, ओके। अब यहां से देखिए तो उस फिगर को याद कीजिए, पी load, पी load आपका यहां काम कर रहा था, क्यू load आपका यहां काम कर रहा था और आर load यहां काम कर रहा था। तो ये तीनों ही load आपको फ्रंट व्यू में दिख जाएगा, सामने से जब आप देखेंगे तो ये तीनों load आपको दिखेगा, ठीक है। और ये क्या है जी, तो ये है आपका plane of cross section, plane of cross section. अब यही तीनों load क्रॉस सेक्शन पर कैसा दिखेगा, एकदम ध्यान से सोचिए, ठीक है। मान लीजिए कि ये आपका मेंबर है और यहां पर ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है, यहां पर ये तीनों load काम कर रहा है, पी क्यू आर, सॉरी, आप सामने से देखेंगे ऐसे तो आपको तीनों दिखेगा। अब क्रॉस सेक्शन पर कैसा दिखेगा, क्रॉस सेक्शन पर, ठीक है। क्रॉस सेक्शन मीन्स ये, तो आप क्रॉस सेक्शन को इस तरफ घुमा दीजिए। अब आप क्रॉस सेक्शन को देखिए तो इस क्रॉस सेक्शन पर ये load आपको कैसा दिखाई देगा, सोचिए। जब आप इस पी load को देखिएगा, सामने से ऐसे देखिएगा, ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है और आप सामने से ऐसे देख रहे हैं, तो ये जो पी load है ये आपको डॉट दिखाई देगा, डॉट, डॉट दिखाई देगा, ठीक है। क्यों दिखाई देगा, क्योंकि सामने से देखेंगे तो आपको ये पॉइंट दिखाई देगा ना जी, एक सेकेंड देख लीजिए, तो आपको सिर्फ ये, ये पॉइंट दिखाई देगा ना, ओके। फिर आप इसी क्रॉस सेक्शन पे जब क्यू और आर को देखिएगा तो क्यू क्या है, क्यू आपका अंदर की तरफ जा रहा है, तो जब क्यू को देखिएगा तो आपको क्या दिखाई देगा, सोचिए। जब इस क्यू load को देखिएगा तो आपको सिर्फ ये दिखाई देगा, ये वाला, दैट मीन्स क्रॉस दिखाई देगा, यानी क्यू आपको क्रॉस दिखाई देगा। और आर क्या है, आर भी देखिए बाहर की तरफ है, तो आर भी आपको डॉट दिखाई देगा। तो आप क्या देख पा रहे हैं, जितना भी आउटवर्ड फोर्स होगा जो बाहर की तरफ लग रहा होगा उसे हम लोग प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर डॉट से रिप्रेजेंट करेंगे, और जो इनवर्ड फोर्स होगा उसे हम लोग प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन पर क्रॉस से डिनोट करेंगे। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, outward force is represented <coughs> Sorry, outward force is represented by dot on the plane of cross section. And inward force, inward force का मतलब जो अंदर की तरफ जा रहा होगा, inward force is represented by by cross on the plane of cross section. Okay, <laughs> तो यही चीज समझना था, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब एक दो फिगर मैं आपको दिखाता हूं, ठीक है, वहां पर और आप देखिए कि किस कौन कौन सा load एक्ट कर रहा है, क्योंकि आजकल इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है, मान लीजिए ये फिगर है, ओके, ये फिगर है और यहां पे एक load एक्ट कर रहा है P, एक load एक्ट कर रहा है यहां पर P। आपको बताना है यहां पर <laughs> आपको बताना है कि इस वन पार्ट के लिए, सेकेंड पार्ट के लिए और थर्ड पार्ट के लिए ये P load <coughs> सॉरी, तो ये तीनों पार्ट के लिए ये P load किस तरह का load एक्ट करेगा, मतलब ये किस तरह का load होगा। वन पार्ट के लिए P कौन सा load होगा, थर्ड पार्ट के लिए कौन सा load होगा एंड सेकेंड पार्ट के लिए कौन सा load होगा, आपको ये देखना है। तो देखिए यहां पर इस वन पार्ट के लिए, इस वन पार्ट के लिए ये कौन सा load होगा जी, फॉर वन, वन पार्ट के लिए आप देखिए वन पार्ट का लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ये है और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग ही पास कर रहा है आपका P और नॉर्मल भी है, ठीक है। इसका मतलब ये क्या हो गया, एक्सियल टेंसाइल load हो गया। तो वन के लिए P आपका एक्सियल टेंसाइल load होगा।
axial tensile load. Okay, फिर देखिए सेकंड के लिए फॉर टू, टू के लिए क्या होगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। टू का लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस आपका ये रहा, सेकंड पार्ट के लिए लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ये है। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये जो पी load है सेकेंड पार्ट के लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास नहीं कर रहा है, ये, ये थोड़ा हट के पास कर रहा है, ये इसेंट्रिसिटी हो गया इतना। इसका मतलब क्या है कि सेकेंड पार्ट के लिए ये eccentric load है, eccentric एक्सियल टेंसाइल load कहलाएगा सेकेंड पार्ट के लिए। तो ये क्या हो गया जी, eccentric axial tensile load. Okay, अब हम लोग यहाँ पे थर्ड पार्ट के लिए देखेंगे, ठीक है। ओके, देखिए फॉर थ्री, थ्री तो आसान ही है, जैसा आप वन में देख रहे हैं वैसा ही थ्री में है। तो थ्री में क्या देख रहे हैं, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा ये axial tensile load, axial tensile load. तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्योंकि आजकल जो भी एग्जाम होते हैं, ठीक है, उनमें load से इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको फिगर दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इस पार्ट के लिए ये किस तरह का एक्ट करेगा, किस तरह एक्ट करेगा ये, ठीक है, आप बताइए। तो बस वहां पर वही ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अब एक और मैं आपको यहाँ पे करवा दे रहा हूं, देखिए। ओके, ये देखिए आपका फिगर है और यहां पर एक load एक्ट कर रहा है P, एक load एक्ट कर रहा है P। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस मैं आपको दिखा दे रहा हूं यहां पे, this is the longitudinal axis, longitudinal axis है ये। ये आपका ए बी, नाम दे दीजिए कुछ, this is the A B part, ये आपका बी सी पार्ट और ये मान लीजिए आपका सी डी पार्ट। अब आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इस तीनों पार्ट में ये कौन सा load होगा, ठीक है, किस तरह का ये load एक्ट करेगा हर एक पार्ट के लिए। ओके, तो सबसे पहले तो आप देखिए सी डी पार्ट में, सी डी पार्ट के लिए।
सीडी पार्ट के लिए ये किस तरह का load होगा, तो बस ध्यान दीजिए, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है जी, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अलोंग काम कर रहा है और क्रॉस सेक्शन के नॉर्मल भी है, इसे आप क्या बोलेंगे, axialload. और वो भी किस तरह का axialload है ये, तो ये कंप्रेसिव नेचर का है, तो आप सिंपली क्या बोल देंगे जी, axial compressive load, axial compressive load, ये आपका एक्सियल कंप्रेसिव load हो गया। अब आइए बीसी में देखते हैं, बीसी पार्ट के लिए, इस बीसी पार्ट के लिए पी किस तरह एक्ट करेगा, ठीक है। तो देखिए, तो इस बीसी पार्ट के लिए पी क्या होगा, क्रॉस सेक्शन के पैरेलल एक्ट कर रहा है ये, ये इसका क्रॉस सेक्शन है जी, ये क्रॉस सेक्शन है, और बट ये क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, मतलब शियर होगा, और ये सेंट्रोइड से भी पास करेगा, सेंट्रोइड से पास करेगा, यहां होते हुए पास कर रहा है, सेंट्रोइड से पास करेगा, तो इसे आप सिंपली बोल देंगे टीएसएल, यानी बीसी पार्ट के लिए ये टीएसएल होगा। ओके, अब आते हैं एबी पार्ट के लिए। इस एबी पार्ट के लिए क्या होगा, तो देखिए एबी पार्ट के लिए ये पी load, पी load इस डायरेक्शन में है और एक्सिस के अलोंग पास कर रहा था किसके लिए, सीडी के अलोंग, सॉरी सीडी के लिए। लेकिन एबी पार्ट के लिए क्या है, एबी पार्ट के लिए ये एक्सिस के पैरेलल काम कर रहा है, तो eccentric होगा, एक्सिस के पैरेलल काम कर रहा है मतलब eccentric, eccentric axialload होगा एबी के लिए। और किस नेचर का, तो ये टेंसाइल नेचर का होगा एबी पार्ट के लिए, ठीक है, क्योंकि इस डायरेक्शन में है। तो आप क्या कह देंगे, यानी एबी के लिए ये आपका eccentric होगा, eccentric axial tensile load, eccentric axial tensile load होगा। ओके, तो बस हम लोग इसी तरीके से डिसाइड करते हैं कि किस पार्ट में कौन सा load एक्ट करेगा, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन आपका आईईएस एग्जाम में भी पूछा गया हुआ है, गेट एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो आप इसको देख लेंगे, कुछ नहीं करना है, बस आपको ध्यान रखना है, तो फिर गलती नहीं होगा। ओके, तो load का classification with respect to the direction of load complete हो चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब एक और क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया था, वो क्लासिफिकेशन भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। सिंपल सा क्लासिफिकेशन है, थर्ड क्लासिफिकेशन, और वो हमारा लास्ट क्लासिफिकेशन होगा, ठीक है। यानी आज के लेक्चर के बाद आपका load का क्लासिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग इसके आगे मूव करेंगे। चलिए देखते हैं। अब अब हम लोग load का क्लासिफिकेशन करेंगे with respect to distribution of load, यही बताया था ना मैंने, distribution of load. मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में ही बोल दिया था कि load का क्लासिफिकेशन हम लोग तीन तरीके से करेंगे। पहला तरीका था टाइम के रिस्पेक्ट में, वो हम लोगों ने देख लिया। सेकेंड क्लासिफिकेशन था with respect to direction of load, ये भी हम लोगों ने देख लिया, कंप्लीट हो गया। और थर्ड क्लासिफिकेशन था with respect to distribution of load. Load के डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पे इसको कैसे क्लासिफाई किया गया है ये देख लीजिए आप। तो सबसे फर्स्ट है इसमें concentrated point load, sorry concentrated load, point load बाद में आएगा, कंसंट्रेटेड load पहला क्लासिफिकेशन है कंसंट्रेटेड load. एंड दूसरा क्लासिफिकेशन जो है वो है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड load. डिस्ट्रीब्यूटेड तो डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पे दो भाग में बांटा गया है, पहला है आपका कंसंट्रेटेड load एंड दूसरा है डिस्ट्रीब्यूटेड load. ओके, अब कंसंट्रेटेड load को भी दो भाग में बांटा गया है। पहला है आपका concentrated point load, point load and second है आपका कंसंट्रेटेड मोमेंट, कंसंट्रेटेड मोमेंट। ओके, फिर आते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड load में। तो देखिए डिस्ट्रीब्यूटेड load में क्या होगा, इसे जनरली तीन भाग में बांटा गया है। ओके, सबसे पहला है आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load, ठीक है। दूसरा है आपका UVL, uniformly varying load, and third जो है वो है आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो इस तरीके से इसका क्लासिफिकेशन होता है डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पे। पहला है कंसंट्रेटेड, दूसरा है डिस्ट्रीब्यूटेड। अब हम लोग यहां पर एक एक करके थोड़ा सा देखेंगे फिगर वाइज, ठीक है। तो कंसंट्रेटेड का मतलब क्या होता है जी? कंसंट्रेटेड का मतलब होता है किसी पॉइंट पे कंसंट्रेट हो जाना, किसी एक ही पॉइंट पर, ठीक है। जैसे देखिए जैसे मान लीजिए आपका ये मेंबर है और इस मेंबर पर एक load एक्ट कर रहा है, मान लीजिए यहां पर एक्ट कर रहा है, तो आप क्या देख रहे हैं कि ये load जो है ये इस पॉइंट पर कंसंट्रेट हुआ है, ठीक है, इसीलिए इस load को हम लोग क्या कहेंगे, concentrated point load, concentrated point load कहेंगे। ओके, चलिए फिर देखिए, मान लीजिए इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे आपका मोमेंट एक्ट कर रहा है, इस पॉइंट पे मोमेंट एक्ट कर रहा है, क्या देख रहे हैं आप, ये मोमेंट जो है ये एक पॉइंट पे, इस पॉइंट पे एक्ट कर रहा है, तो इसे हम लोग कंसंट्रेटेड मोमेंट कहेंगे, कंसंट्रेटेड मोमेंट। ये जो क्लासिफिकेशन मैं आपको बता रहा हूं ना with respect to distribution of load, ये हम लोग बहुत अच्छे से डिटेल्ड वे में कहां पर देखेंगे, तो जहां मैं आपको shear force diagram and bending moment diagram पढ़ाऊंगा, ठीक है, वहां पर हम लोग काफी डिटेल्ड वे में देखेंगे। अभी बस आप थोड़ा सा उसका बेसिक चीज देख लीजिए। तो ये तो हो गया concentrated point load, concentrated moment. अब बात करते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load के बारे में। देखिए, मान लीजिए कि ये आपका कोई मेंबर है, ये कोई मेंबर है, ध्यान से देखिएगा, ये कोई मेंबर है, ठीक है। तो इस मेंबर का अपना वेट है, ठीक है, इस मेंबर का क्या है जी, अपना वेट है। तो आप इसको क्या दिखा सकते हैं, और इसका वेट क्या होगा जी, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा, मतलब हर पॉइंट पे सेम वेट वेरी करेगा, मतलब पर यूनिट लेंथ पर, हर एक यूनिट लेंथ पर सेम वेट होगा, ठीक है। तो आप ऐसे दिखा सकते हैं, यानी ये जो वेट है ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, यानी हर जगह सेम डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, तो इसे हम लोग यूडीएल कहते हैं। या आप इसको सिंपल ऐसे भी दिखा सकते हैं, ऐसे भी हम लोग दिखाते हैं, ठीक है, मतलब ये सभी जगह सेम वेट डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। So this is UDL, uniformly distributed load. इसमें क्या होता है, इसमें आपको load इंटेंसिटी दिया रहेगा और उसे हम W, स्मॉल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, ठीक है, न्यूटन पर एम एम करके, ठीक है, इस तरह दिया रहेगा। तो ये क्या है आपका, ये आपका load intensity per unit length पर। ओके, चलिए एम एम या मीटर बोल सकते हैं, न्यूटन पर मीटर, ठीक है, न्यूटन पर मीटर ही रहने दीजिए, कोई इश्यू नहीं है उसमें। ओके, अब बात करते हैं U V L, uniformly varying load. अब वो क्या होता है जी, देख लीजिए, मान लीजिए कि ये कोई मेंबर है, हमें देखना है यूनिफॉर्मली वेरिंग load, यानी अब जो load होगा वो वेरी करेगा। तो देखिए इस तरह वेरी कर रहा है, तो हर पॉइंट पे देखिए load वेरी कर गया है, ठीक है। ये आपका क्या है, डब्लू है, तो इसे हम लोग कहेंगे UVL, यूनिफॉर्मली वेरिंग load. यहां पर load वेरी कर रहा है, पर यूनिट लेंथ पर load वेरी कर रहा है। यूडीएल में load वेरी नहीं करता है, पर यूनिट लेंथ पर load सेम रहता है, बट यूवीएल में load वेरी कर जाता है। ओके, उसी तरह फिर क्या है आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट, ठीक है, वो भी आप देख लीजिए जी। यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट का क्या मतलब है, यानी हर एक पॉइंट पर सेम मोमेंट काम करेगा, हर एक पॉइंट पे, यहां भी मतलब पर यूनिट लेंथ पे यदि आप मोमेंट देखेंगे तो सेम काम करेगा, सभी कितना है एम एम एम, ठीक है। तो ये हो गया आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट। तो इस तरीके से load का क्लासिफिकेशन है डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पे। ओके, मैं यहां पे इस तीनों का फुल फॉर्म लिख दे रहा हूं। यूडीएल क्या है जी, ये है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load. ओके, ये है आपका यूनिफॉर्मली वेरिंग load, वेरिंग load, और ये है आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट। तो इस सभी के बारे में हम लोग बाद में काफी अच्छे से डिटेल्ड वे में बात करेंगे, ठीक है। बस अभी मैंने आपको थोड़ा सा इसका बेसिक बता दिया कि ये होता क्या है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मोमेंट। तो ये था my dear load का classification with respect to distribution of load, ठीक है। तो load का क्लासिफिकेशन जितना भी करना था जिसके जिसके अकॉर्डिंग वो हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है। तो आपका load का क्लासिफिकेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है। ओके, तो अब इसके आगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कपल के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, फिर देखेंगे प्योर एक्सियल लोडिंग क्या होता है। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में अब ये सब बात करेंगे। तो आज के लेक्चर को यहीं पर स्टॉप किया जाए। ओके, आज सिर्फ इतना ही रखते हैं। तो thank you my dear. Okay, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Bye bye.